आपके लिए और देखते हैं यह पहले आप देख सकते हैं वीडियो में यह 20 फूट की रोड़ है पकी रोड़ है और पूरी बसावट के बीच बहुत ही साफ तुत्री कलोनीम में आपके लिए मकान लेकर आया हूं पत्याज बैज का न्यूली कंश्ट्रक्शन है और इधर से देख सकते हैं यह खुली रोड़ है ओपन रोड़ है और रहते हैं काफी मकान बने हुए है काफी कूश्टक मकान बने हुए है एक ही साइज के और यहां पर यह देख सकते हैं यह मकान है जो कि मैं दिखा रहा हूं पचास गज क्या है ग्यारेवाई एक्तालिस ग्यारेवा इसमें आपको पाइल प्त्हर स्य मिले हैं क्यात्यों कि देख सकते हैं और यह और यह पूरा मकान आप को दिखाता हूँ अंकर से आपको आप यह करेंगे कि इस्टोर रूम मिल जाता है कि यह इस्टोर रूम मिल जाता है आपको अब और यह मिल जाता है आपको वास रूम इंगले सीट के साथ काफी अच्छा बनाया हुआ है यह देख सकते हैं यह वीडियो में कि यह इस्टोर रूम है आपको और इसने काफी खूब सो टाइस लगाई गई है और यह आपको पचास गज में मिलने वाला है लोन की फैसलेटी अवेलेवल है रजिस्ट्री अवेलेवल है यहां पर और इंडिपेंडेंट हाउस है जड़ से लेके आसमान तक आपका यह मिल जाता है आपको बैडरूम और इसके बाद आपको मिल जाता है यह किचिन अरिया और इसमें आपको एक जाल मिल जाएगा ऊफर के लिए वीडियो में और यह एल्सेप में आपको इसमें किचिन मिल जाती है जिसमें टाइल बगर आपको लगवी मिलेंगी देख रकते हैं तो यह बहुत ही बहतरी मचानें पचास गज का मकान है यह 11 पाइक काल इसका साहज है इसका और इसमें आपको टू बैट्रूम सेट मिलेगा आपको यह इसने किचिन बाथरूम लैटरिंग अटेच्ट मिलेंगी आपको यह किचिन है एल सेट में देख सकते हैं आप स्टाइस लगी है तो बहुत ही बैतरीन मकान बनाएंगा इस लोकेसर की बात करें तो नंगला इंकले पार्ट वन में है यह सोहना रूर जो है नैस्नल हाइवेज सोहना रूर बल्लक उती सोना रूर उससे जमात 200 मीटर अंदर रह आपको और यह 50 रच का मकान है बहुत सब्सक्राइब में मिल रहा है आपको सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें आप